नमस्कार दोस्तों, welcome back to Ridaan's mom garden. तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ इस बहुत ही सुंदर खुशबू वाले पौधे के बारे में। इसका नाम है रजनीगंधा और आपने सुना ही होगा रजनीगंधा बहुत ही ज़्यादा अपने खुशबू के लिए प्रसिद्ध है और इसे बुके में भी यूज़ किया जाता है। आपने जब भी बुके ख़रीदे होंगे तो उसमें आपने देखा होगा, नोटिस किया होगा कि सभी बुके में ये फूल ज़रूर होता है, क्योंकि इसकी खुशबू बहुत तेज़ होती है, पूरे घर को महका देता है ये और ये बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। तो आज मैं आपके साथ इसी प्लांट के बारे में सारी टिप्स वगैरह शेयर करूँगी और इसके रिक्वायरमेंट वगैरह सारी बात करूँगी मैं। तो दोस्तों, आप एंड तक बने रहिएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं इसका पॉट सिलेक्शन। तो दोस्तों, मैं आप सबसे सजेस्ट करूँगी, अगर आप ये बल्ब वाले पौधे लगाए हैं तो मिट्टी के पॉट में ग्रो कीजिए, क्योंकि बल्ब अपने में ही पानी स्टोर किया रहता है। अगर आप प्लास्टिक के पॉट में लगाते हैं तो प्लास्टिक का मॉइस्चर प्लस ओवर वाटरिंग या पानी का मॉइस्चर की वजह से ये बल्ब जो है ख़राब हो जाता है। तो इसलिए हमेशा कोशिश करिए कि जितने भी बल्ब वाले प्लांट है वो मिट्टी के पॉट में ही लगाइए। वैसे दोस्तों, मैं तो सभी प्लांट्स को मिट्टी के पॉट में ही ग्रो करना पसंद करती हूँ, लेकिन हमारे एरिया में थोड़ी सी दिक्कत है, बंदर आते हैं तो गमले तोड़ देते हैं, इसलिए जो है प्लास्टिक का पॉट भी पॉट में भी मैं ग्रो की हूँ बहुत सारे पौधे। लेकिन ये रजनीगंधा को मैंने मिट्टी के पॉट में लगाया है और इसके जो गहरे रूट्स नहीं होते हैं, ये बल्ब वाले पौधे हैं तो इसके जो है बल्ब बनते हैं, नीचे गहरे रूट्स नहीं जाते हैं, तो ज़्यादा गहरे वाली पॉट आपको लेने की ज़रूरत नहीं है। आठ से दस या बारह इंच तक का पॉट इसके लिए सफिशेंट है। और दोस्तों, ये इसको कब रिपोर्ट करें, जैसे ही ये पूरा ये फिल हो जाएगा बल्ब से, जैसे अभी इसमें इतना स्पेस है तो अभी इसको ऐसे ही छोड़ देंगे और जब ये पूरा ये बल्ब तैयार हो जाएगा तब इसको रिपोर्ट करके हम दूसरे गमले में लगाएंगे, तो एक ही पौधे से कई सारे पौधे तैयार हो जाएंगे। और इसको जब भी रिपोर्टिंग कीजिए आप स्प्रिंग में कीजिए। और इसका ग्रोइंग पीरियड जो है गर्मी होता है, तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि उनके रजनीगंधे में फ्लावरिंग नहीं होती है, लेकिन दोस्तों फ्लावरिंग होती है, इसमें काफ़ी टाइम लग जाता है, चार महीने करीब लग जाता है इसके फ्लावरिंग में। ये देखिए इतना खूबसूरत ये फूल है और देखिए ये नीचे से सूखते जाता है जब इसका टाइम हो जाता है, और ये ऊपर ऊपर देखिए इतना खूबसूरत ये फूल तैयार होते जाता है। और एक बार दोस्तों ये फूल खिल जाए तो ऐसे जगह में प्लेस कीजिए जहाँ पे दोपहर की धूप ना पड़े। अगर आप दोपहर की धूप वाली जगह में रखेंगे तो ये इसके फूल जो है वो जल्दी मुरझा जाएंगे। और इसको जो है पाँच से छः घंटे की सनलाइट ज़रूरी है इसके लिए। तो ऐसी जगह में आप प्लेस कीजिए जहाँ पाँच से छः घंटे की सनलाइट मिले। और दोपहर के धूप से अगर आप बचा लेंगे तो ये फूल जो है इसके फूल काफ़ी दिन तक रहेंगे। और दोस्तों इसको जो है soil mixture well drain soil चाहिए, तो इसके लिए आप 40 परसेंट जो है रेत मिला लीजिए और 30 परसेंट आप सोइल Garden सॉइल ले लीजिए और 30 परसेंट आप जो भी फर्टिलाइज़र यूज़ करते हैं, मैं तो किचन वेस्ट यूज़ करती हूँ तो वो मैं 30 परसेंट मिलाती हूँ। आप चाहे तो गोबर की खाद भी यूज़ कर सकते हैं, इसके लिए बहुत ही अच्छा है, और या आप ये कंपोस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये ज़्यादा इसको फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप इसमें फर्टिलाइज़र भी कैसे दे पाएंगे, क्योंकि अभी इसमें तो गैप है, लेकिन ये जब बढ़ जाता है तो पूरा फिल हो जाता है। तो इसको जब आप इसका पॉटिंग मिक्स तैयार करें तभी इसमें सफिशेंट फर्टिलाइज़र दे दीजिए और महीने में एक बार इसको एनपीके रिच फर्टिलाइज़र दीजिए। अगर आप केमिकल्स वगैरह यूज़ करते हैं तो बोन मील इसमें दे सकते हैं या वर्मी कंपोस्ट थोड़ा सा थोड़ा साइड में डाल दीजिए, या फिर आप बनाना पील फर्टिलाइज़र दीजिए। इसके लिए बहुत ही बेस्ट होता है। एनपीके नाइट्रोजन, पोटेशियम, फास्फोरस तीनों इसको मिल जाता है। तो इसमें मैं बनाना पील फर्टिलाइज़र ही देती हूँ, लिक्विड बना के इसमें डाल देती हूँ। और दोस्तों इसे ओवर वाटरिंग से बचाइए, इसको ज़्यादा पानी पसंद नहीं है। जितने भी बल्ब वाले plants हैं उसको ज़्यादा पानी पसंद नहीं होता, क्योंकि बल्ब में ही पानी स्टोर रहता है। तो जैसे ये ऊपर का लेयर ड्राई हो जाए उसके बाद इसमें पानी दीजिए, या फिर इसके लीव्स भी शो कर देते हैं, सिम्टम बता देते हैं कि अब मुझे पानी की ज़रूरत है, पानी दीजिए। इसके लीव्स जो है ऐसे नीचे मुड़ने लगते हैं। तो सुबह में मैंने इसमें पानी दिया है, थोड़ा सा ये मुड़ चुके थे और ये पूरा ड्राई हो गया था ऊपर का सोइल, तो मैंने तब मैंने इसमें पानी दिया। और दोस्तों इसको जो है विंटर इसका डोर्मेंसी पीरियड होता है। विंटर में इसके सारे लीव्स पीले होके झड़ जाते हैं। इसमें तो मेरे कीड़े लग गए थे पिछली बार, जो है काले काले जो कीड़े होते हैं वो लग गए थे, तो मैंने सारा लीव्स इसमें का काट दिया था विंटर में और वैसे ही छोड़ दिया था। कुछ लोग कहते हैं कि इसके बल्ब निकाल लेना चाहिए, लेकिन मैं नहीं निकालती हूँ, क्योंकि बल्ब आप एक बार निकाल के स्टोर करेंगे फिर आप मार्च में इसको लगाएंगे तो फिर से मुझे लगता है इसको फिर से मेहनत करनी पड़ेगी मिट्टी में एडजस्ट होने में। तो इसलिए मैं इसको इसी में ऐसे ही छोड़ देती हूँ। हाँ, ये जितने बड़े बड़े लीव्स है उसको मैं कट कर देती हूँ, इसको हुआ एमरेंथस लिली, ये सब बल्ब वाले जितने मेरे पौधे हैं उनके लीव्स मैं कट कर देती हूँ। वो भी मैं आपके साथ वीडियो शेयर करूँगी कैसे डोरमेंसी में इसको देखभाल की जाए। और दोस्तों ओवर वाटरिंग से इसमें फंगस लग जाता है, तो आप नीम ऑयल स्प्रे कर सकते हैं। वैसे इसमें जब से ये लीफ वगैरह डेवलप हुआ है तब से इसमें कोई कीड़े वगैरह नहीं लगे हैं। हम दिसंबर में, लास्ट दिसंबर में इसमें छोटे-छोटे कीड़े लग गए थे, तब मैंने इसके सारे लीव्स कट कर दिए थे। तो ये बहुत ही इजी टू मेंटेन प्लांट है। आप एक बार इसको अपने Garden में ऐड करेंगे तो इसके जितने भी बल्ब्स हैं उससे आप मल्टीप्लाई करते रह सकते हैं और बहुत सारे पॉट तैयार कर सकते हैं। और ये बहुत ही खूबसूरत ये खुशबू वाला पौधा है। एक बार आप अपने Garden में लगाएंगे तो पूरा आपका Garden महक जाएगा। तो दोस्तों आशा करती हूँ आपका वीडियो, आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आ जाए और ऐसे ही हमारी मुलाकात होती रहे। Thank you and happy gardening.